राहुल और राहुल गांधी की मम्मी, अब ये शब्द अच्छा है या लटका झटका वाला शब्द अच्छा है? देखिए, हमारा देश अनेकता में एकता के लिए जाना जाता है। हमारे देश में कई सारी क्षेत्रीय भाषा है, कई सारी आम चाल, आम बोलचाल की भाषा है। अगर भाषा पर राजनीति होगी तो मुझे नहीं लगता कि आने वाले समय में बीजेपी पार्टी टिक पाएगी।
नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news. स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। आज के प्रोग्राम की शुरुआत स्मृति ईरानी और अजय राय से कर रहे हैं। जी हाँ, स्मृति ईरानी को लेकर जो बड़ा बयान अजय राय ने दिया है, उसके बाद देखा जा रहा है कि एक और जहां सत्ता पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर हमलावर है, लेकिन स्मृति ईरानी ने कह दिया है कि अजय राय को माफी तो मांगनी पड़ेगी और बाकायदा लीगल नोटिस तक उनके खिलाफ जारी कर दिया गया है। अब देखना होगा कि क्या वो माफी मांगते हैं या नहीं, लेकिन सवाल खड़े हो रहे हैं कि स्मृति ईरानी पर जब खुद पर सवाल हुआ या उन पर जब इस तरीके की बातें उठी तो वो संस वो कोर्ट तक पहुंच गई, संसद में हंगामा, सड़कों पर हंगामा। लेकिन जब बिल्किस बानो जैसा मुद्दा होता है, महिलाओं का मुद्दा होता है या जनता से जुड़े मुद्दे होते हैं, तब क्यों नहीं इतनी एक्टिव नजर आती हैं स्मृति ईरानी? और क्या जो आ, कांग्रेस के नेता अजय राय ने जो बात कही है, क्या उन्हें माफी मांगनी पड़ेगी? उनका बयान गलत है? इसी मुद्दे पर हमारे कुछ सहयोगी हमारे साथ जुड़ेंगे, जिनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई जो बयान स्मृति ईरानी को लेकर दिया गया है वो सही है या गलत है। ऋतिक हमारे साथ जुड़े हुए हमारे सहयोगी। ऋतिक, स्मृति ईरानी और जो मामला हम देख रहे हैं अजय राय का, उसमें जो बयान अजय राय ने दिया है क्या वो सही है और या फिर स्मृति ईरानी जिस तरह से भड़क रही है वो ठीक है?
देखिए, अ- अजय राय ने एक और ट्वीट किया है। अजय राय ने ये कहा है कि लटके झटके जैसा शब्द यूज करना एक क्षेत्रीय भाषा का अंग है। उन्होंने कहा है कि ये काशी का एक शब्द आम बोलचाल की लैंग्वेज है कि लटकना या झटकना। बोले इसमें क्या बड़ी बात बोल दी है। उन्होंने कहा मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा और उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि राहुल गांधी जो है अमेठी से चुनाव लड़ेंगे। दूसरा सवाल यहाँ पर यह खड़ा हो जाता है कि स्मृति ईरानी ने क्या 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 कहा, पहले उसको देखिए ना। स्मृति ईरानी ने कहा कि राहुल गांधी आप तैयार हैं क्या, आप भाग मत जाना चुनाव के वक्त, पहली चीज़। दूसरी तो दूसरी बात उन्होंने कही राहुल गांधी की मम्मी को लेकर, यानी कि सोनिया गांधी को लेकर, उन्होंने कहा कि राहुल और राहुल गांधी की मम्मी। अब ये शब्द अच्छा है या लटका झटका वाला शब्द अच्छा है? देखिए, हमारा देश अनेकता में एकता के लिए जाना जाता है। हमारे देश में कई सारी क्षेत्रीय भाषा है, कई सारी आम चाल आम बोलचाल की भाषा है। अगर भाषा पर राजनीति होगी तो मुझे नहीं लगता कि आने वाले समय में बीजेपी पार्टी टिक पाएगी, क्योंकि बीजेपी खुद कहती है कि आम बोलचाल की भाषा तो यूज होनी चाहिए। वही अजय राय कह रहे हैं कि आम बोलचाल की भाषा, इसमें मैंने क्या बड़ी बात बोल दी है।
अच्छा ऋतिक, जब मैं smriti ईरानी का जिक्र कर रहा हूं, अपने पर बात आ जाती है तो कोर्ट तक चली जाती हैं, कोर्ट की धमकी देने लगती हैं, लेकिन महिलाओं का जब असली मुद्दा होता है, चाहे बिल्किस बानो का मुद्दा हमने देखा, अंकिता भंडारी का मुद्दा देखा, हाथरस जैसी घटनाएं घट गई हैं, इसके अलावा हमने आफ्ताब वाला मामला देखा, उस पर कुछ बात क्यों नहीं करती हैं?
देखिए, smriti ईरानी अपनी किचन की फ़ोटो डालने के अलावा कुछ नहीं कर सकती। वो ये डालेंगी कि आज मैंने क्या बनाया है, आज क्या चल रहा है, उसके अलावा और कुछ नहीं कर सकती हैं। smriti ईरानी आज से कम से कम आठ साल पहले जब सड़कों पर आंदोलन करती थी तो लगता था कि एक ऐसे नेता हैं जो महिलाओं के लिए आवाज़ उठाएंगी, लेकिन जब से उनकी सरकार आई है तब से smriti ईरानी ने एक अलग ही रुख पकड़ लिया है। महिलाओं की बात नहीं करती हैं, महंगाई अब उनको दिख नहीं रही है, इसके साथ साथ युवा रोजगार उनको बहुत ज़्यादा दिख रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि smriti ईरानी अगर मुद्दों पर नहीं आएंगी तो अमेठी क्या पूरे देश से हार जाएंगी। और मुझे लगता है कि वो नाटक करती थी एक, वही नाटक वो कहीं ना कहीं आज राजनीति में कर रही, वही ड्रामा कहीं ना कहीं आज राजनीति में कर रही है। मुझे लगता है कि आप नेता हैं, आप जनता के लिए बोलिए, देश के बोल के लिए बोलिए, तब सही रहेगा। ये लटके झटके में मत रहिएगा।
वाकई लटके झटके में मत रहिएगा। देखिए, ये आम बोलचाल की भाषा होती है। अगर आप उत्तर प्रदेश की तरफ चले जाएंगे, बिहार की तरफ चले जाएंगे, तो इस तरीके की आम बोलचाल बोली जाती है कि लटके झटके। लेकिन इस बात को किस तरह से तिल का ताड़ बनाया गया है भाजपा की तरफ से, ये बड़ी बात है। जिस तरह से मल्लिकार्जुन खड़गे ने बयान दिया था, देखिए मल्लिकार्जुन खड़गे ने क्या कहा था, मल्लिकार्जुन खड़गे ने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि कांग्रेस के जो नेता हैं उन्होंने तो बलिदान दिया है भाई देश के लिए, आपके कौन से नेता ने बलिदान दिया है? आपके पालतू जानवर, उन्होंने कहा आपके घर का एक कुत्ता तक जो है उसने बलिदान नहीं दिया होगा। नेताओं के घर के कुत्तों की बात की थी, नेताओं की बात नहीं की थी। उस मुद्दे को जो बनाया तिल से ताड़, वो हर कोई जानता है। बीजेपी के पास सच बोलने का अगर बात करें तो जज्बा होता नहीं है। भारत चाइना जैसे मुद्दे पर वो बात कर नहीं सकते, विपक्ष बात करता है तो स्पीकर ऑफ कर दिया जाता है। जनता सब जानती है, समझती है। और क्रांति भी हमारे साथ जुड़ी हुई है और ये जानने की कोशिश करेंगे, क्रांति, महिलाओं का मुद्दा जब आता है तब तो smriti ईरानी चुप रह जाती हैं, बेरोजगारी का मुद्दा होता है तब चुप रहती हैं, महंगाई और तमाम तरीके के जो मुद्दे 2014 से पहले उठाया करते थे उस पर चुप हैं। लेकिन जब बात अजय राय ने बोल दी एक मुहावरा या कविता के जरिए या आम बोलचाल के जरिए, तो वो बात लग गई उनको।
देखिए, ज़ाहिर-सी बात है कि smriti ईरानी का मुद्दा जो है वो कहीं न कहीं एक हद तक सही भी है कि ठीक है, महिलाओं के खिलाफ अगर किसी ने कोई शब्द बोला है, उसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक बात नहीं समझ में आती है कि वो अपने एक्शंस जो है अपने मन मुताबिक लेती हैं कि चलिए इस मुद्दे पर मुद्दा उठाना है तो उठा लेते हैं और बाकी महिलाओं के साथ कुछ भी हो रहा है देश में तो उन मुद्दों पर नहीं बोलना है। तो देखिए, अगर smriti ईरानी के साथ अभी मैंने एक सर्वे भी किया था, जब मैं लाइव सेशन कर रही थी उस दौरान मैंने जनता से एक सवाल पूछा था कि आखिरकार स्मृति ईरानी को क्या इस मुद्दे में जनता का समर्थन मिलेगा? क्योंकि पहले भी हमने देखा है कि जब वो सड़कों पर उतरती थी तो जनता का भारी सहमत जो है उनके साथ रहता था, भारी बहुमत के साथ वो सड़कों पर प्रदर्शन करने के लिए उतरती थी। लेकिन अब जब आज वो सत्ता में है तो देखिए जनता का एक टुकड़ा भी उनके साथ नज़र नहीं आ रहा है। तो ऐसे में ये सर्वे पूछा गया था जनता के साथ में, जनता ने जो है इसको लेकर के अपना रिपोर्ट कार्ड भी पेश किया, जिसमें से चौहत्तर प्रतिशत जनता जो थी उन्होंने ये इस बारे में कहा था कि नहीं, हम स्मृति ईरानी का समर्थन नहीं करेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि सौ में से चौहत्तर प्रतिशत जनता जो है अगर वो इस बात को लेकर के अपने मुद्दे रख रही है कि नहीं, हम जो है समर्थन नहीं देंगे, तो आप इस चीज़ से समझ सकते हैं कि यहाँ पर चाहे सियासी माहौल में वो कोई से भी दाव पेच की बात कर रही हों, लेकिन यहाँ पर जनता ने अब उन्हें गलत ठहरा दिया। अगर अब वो सही मुद्दा भी उठाएंगी तो भी जनता जो है वो उनको घसीटेगी।
अच्छा क्रांति, एक सवाल मेरा और यहाँ पर बन रहा है, स्मृति ईरानी का अपमान होता है या स्मृति ईरानी पर बात उठती है तो कोर्ट तक पहुंच जाती है, लेकिन जब वो महिलाओं पर बात रखती हैं, महिलाओं का अपमान उड़ाती हैं, या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार भरी सभा में कांग्रेस की महिला नेता को सूपणखा तक कह दिया था, तब कोई बात नहीं उठती है। सत्ता पक्ष करे तो ठीक है, विपक्ष करे तो हंगामा।
देखिए बिल्कुल, और ये हमेशा से होता रहा है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मोदी गवर्नमेंट में ही ये सब कुछ हो रहा है। इससे पहले जब इंदिरा गवर्नमेंट था उस दौरान भी कांग्रेस जो कहती थी या जो करती थी उन्हीं लोगों की बात मानी जाती थी, बाकी किसी नेता की उतनी बात नहीं मानी जाती थी। हाँ, लेकिन ये था कि उस समय जनता जो है वोट डालती थी तो उस समय ईवीएम की गड़बड़ी को लेकर के ज़्यादा बातें नहीं उठती थी, जो आज उठने लग गई हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ठीक है, लोकतंत्र में जो सवाल पहले खड़े होते थे वो सवाल आज भी खड़े होते हैं, लेकिन पहले से ज़्यादा जो है आज वो मुद्दे उठाए जाते हैं। या तो हम इसके मायने ये निकाल सकते हैं कि जनता आज ज़्यादा जागरूक हो चुकी है पहले के मुकाबले। पहले जनता सवाल सुनती भी थी तो ठीक है, उनको मतलब नहीं होता था राजनीति से इतना, लेकिन आज जनता को पता है कि देश राजनीति के बदौलत ही चल रही है, तो आज जनता हर मुद्दे में घुसती है, तो शायद आज इसलिए जो है इस सरकार की नीति ज़्यादा दिखाई देती है।
तो देखिए, ये दे, देखना ये वाकई दिलचस्प होगा कि क्या अजय राय माफी मांगते हैं या नहीं मांगते, लेकिन एक बात तो है कि लटके झटके जैसे शब्दों का इस्तेमाल करना जो है इसको गलत नहीं बताया जा सकता, क्योंकि ये आम बोलचाल की भाषा में इस्तेमाल किया जाता है। अब अजय राय ने तो मना कर दिया, माफी नहीं मांगेंगे। अब स्मृति ईरानी का अगला कदम क्या रहेगा इस पर आगे वाले आने वाले वक्त में देखना होगा। क्या कुछ आगे अपडेट रहेगा इस पर लगातार बात करते रहेंगे। तो फिलहाल आज के लिए मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।